So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is your DNA Rider. So guys, ये रही अपनी KTM Duke 390 एंड आज का जो टॉपिक होने वाला है, जो नई Duke 390 आने वाली है और वर्सेस अवर ओल्ड जनरेशन, मतलब सेकंड जनरेशन Duke 390। तो बेसिकली सीन कहा जाए, मतलब अभी तक की ये सेकंड जनरेशन है, मतलब अब टोटल तीन जनरेशन हो चुकी है। एक है B S three Duke three ninety जो आपकी स्क्रीन में आ रही है, एंड एक ये वाली जनरेशन एंड जो अभी लॉन्च होने वाली है 2024 पे न्यू जनरेशन। तो मैं आप लोगों को ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ, मेन मोटिव ये है कि मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, जिन लोगों को ये वाली ड्यूक लेनी है वो अभी ले सकते हैं एंड जिनको नई वाली ड्यूक लेनी है वो थोड़ा सा वेट करके नई वाली ड्यूक ले सकते हैं। और क्या क्या उस ड्यूक में अच्छा है और क्या क्या इस ड्यूक में अच्छा है वो हम कंपैरिजन करने वाले हैं। बेसिकली इसमें तो अच्छा नहीं है, उसमें ज़्यादा अच्छा होगा, तो फिर भी हम थोड़ा सा कंपेयर करेंगे। एंड ये गाड़ी इमोशनल है यार, बहुत ज़्यादा लोगों का अभी भी यही गाड़ी प्यार है, मतलब बहुत सारे जो ड्यूक 390 लेना चाहते थे उनका तो यही क्रश है अभी तक। तो आज हम यही कंपैरिजन करेंगे ओल्ड वर्सेस न्यू। तो लेट्स स्टार्टेड। इस ओल्ड वाली सेकंड जनरेशन की बात करी जाए तो वो कुछ इस तरीके से लगती है। बाय द वे वो ये कुछ लग नहीं रही होगी उसकी तरह, क्योंकि ये फुल्ली मॉडिफाइड हो रही है, आप देख सकते हो एकदम सेक्सी लग रही है ना। <laughs> comment सेक्शन में बता देना, मैंने जितना हो सकता था उतना मॉडिफाइड करा है इस गाड़ी को। एंड आगे से फ्रंट से इसका कुछ लुक इस तरीके से आ रहा है। बाकी मैं आ, थोड़ा सा आप लोगों को पहले बता दूं, जो नई वाली ड्यूक होने वाली है उसमें थोड़ी सी पावर ज़्यादा होने वाली है सेकंड जनरेशन के मुकाबले। क्यों होने वाली है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, क्योंकि वो आती है जो नई वाली ड्यूक आ रही है वो आ रही है 399 सीसी के साथ, ठीक है। इसका इसका नाम 390 है जो अपनी सेकंड जनरेशन है, एंड उसका नाम जो नई वाली आ रही है उसका नाम भी 390 है, बट इंजन दोनों का थोड़ा सा अलग है, थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा अलग है। जो नई वाली आ रही है वो आती है 399 सीसी की, एंड जो पुरानी वाली ये वाली है ये आती है 373 सीसी की, एंड जो उससे ओल्ड वाली आती है वो भी सेम 373 सीसी की आती है। बट जो हमारी न्यू वाली जनरेशन आ रही है उसमें हमें 399 सीसी का इंजन मिल जाता है, जिसमें हमें बी एच पी एक दो बी एच पी ज़्यादा मिलती है एंड एक दो टॉर्क ज़्यादा मिलता है। तो बेसिकली कहा जाए तो नई वाली ड्यूक में पावर ज़्यादा है, वो है, वो पावर तो ज़्यादा है ही, बट आपको नई वाली ड्यूक में मिलता है एकदम नया ब्रांड न्यू टी एफ टी। आपकी स्क्रीन में आ रहा होगा ये वाला ओल्ड टी एफ टी है, मैं आप लोगों को ओल्ड टी एफ टी दिखा देता हूँ। तो ओल्ड टी एफ टी में ऐसा कुछ आता है रेडी टू रेस, उसमें भी आएगा शायद। बाकी ओल्ड टी एफ टी की स्क्रीन कुछ ऐसी है, एंड आगे का हेड भी उसका चेंज है, उसकी हेड की इमेजेस भी आ रही होगी आपकी नई वाली की। एंड ये है पुराना हेडलाइट जिसमें आप डी आर एल देख सकते हो, मैंने रेड करा रखे है, वैसे पिंक लग रहा है जलने के बाद थोड़ा पिंक लगता है वो। बाकी ये है इसकी कुछ ओरिजिनल लाइट पुरानी सेकंड जनरेशन की, एंड नई ड्यूक की लाइट थोड़ी अलग लग रही है, आप लोग स्क्रीन में देख सकते हो। बट मुझे ये वाली ड्यूक का हेड ना ज़्यादा पसंद है, पता नहीं क्यों मुझे नई वाली ड्यूक का हेड ज़्यादा पसंद नहीं है। देखते हैं अभी वो जब लॉन्च होगी तभी हम लोगों को पता लगेगा कि वो गाड़ी कैसी है एंड कैसी नहीं है। बाकी आ, इसका कुछ लुक पीछे से ऐसा है, ठीक है।
अभी थोड़ी गंदी हो रही है, इसके लिए माफ़ करना। आ, कुछ लुक ऐसा आता है एंड थोड़ा उसका लुक अलग है एंड उसके जो साइड टैंक है वो थोड़ा सा अलग है। बाकी ये तो मैंने लगा रखा है सुपर ड्यूक किट, बट उसका कुछ इसका मतलब ओरिजिनल पैनल तो सीधा आता है बस, बाकी ये पार्ट नहीं आता इसमें सेकेंड जनरेशन में। बट उसका थोड़ा यहाँ से चौड़ा दे रखा है क्योंकि वो सुपर ड्यूक जैसी लगी थोड़ी सी। एंड उसमें थोड़ा सा चेंज आता है आपका फ्रंट टायर का, आप लोग देख सकते हो। ये मैं आपको अभी ओल्ड का दिखा रहा हूँ, तो ओल्ड में देखो आप लोगों को डिस्क कैसी मिल रही है। इसमें देखो भरा भरा है, मतलब यहाँ पर ना भरा भरा है। एंड जो नई वाली आ रही है उसमें थोड़ा आप लोग देख सकते हो कैसा खोखला सा मतलब खाली सा है। वो सिर्फ इसलिए किया है, किया गया है क्योंकि गाड़ी थोड़ी लाइट वेट रहे। आप लोग देख सकते हो कि यहाँ यहाँ के पार्ट उन लोगों ने हटा दिए ताकि गाड़ी का वेट थोड़ा कम हो जाए। एंड छोटी छोटी चीज़ों से ना राइडिंग में असर पड़ता है, बाइकिंग राइडिंग कल्चर में चाहे कुछ भी बोल लो, जैसे भी बाइक चलानी हो, वेट से बहुत ज़्यादा अंतर पड़ता है बाइक में भी। तो यही है कुछ नई वाली ड्यूक में एंड ओल्ड वाली ड्यूक में। आप लोग मुझे अपने comment सेक्शन में बता सकते हो कि आप लोगों को कौन सी ड्यूक ज़्यादा पसंद है, ये वाली कि नई वाली। मेरी ओपिनियन कहा जाए तो मुझे तो पुरानी वाली ही पसंद है। ये गाड़ी के लिए ना बहुत तरसा हूँ, बहुत ज़्यादा। और ये गाड़ी क्या ही बोलूँ यार, इस गाड़ी से ना नई गाड़ी अच्छी है, मैं मुंह पे बोलता हूँ, इस गाड़ी से भी ज़्यादा अच्छी है, बट इस गाड़ी से ना इमोशनल जुड़ा हुआ है यार। ये गाड़ी नेक्स्ट लेवल है यार, पता नहीं कितने लोगों को क्रश होगी ये गाड़ी अभी भी। जिन जिन लोगों का क्रश है वो comment सेक्शन में बताओ, एंड जिन जिन लोगों को नई ड्यूक पसंद है वो comment सेक्शन में वो भी बताओ, ठीक है ना। एंड मॉडिफाइड की बात करें जाए तो हमने मॉडिफाइड तो हमने क्या क्या नहीं किया अपने ड्यूक में। बाकी बस यही छोटे मोटे मेजर चेंजेस है, मेजर चेंजेस है। एंड जो आ, क्या बोलते हैं, हम लोग की नई ड्यूक 390 आ रही है, उसका तो पूरा डिज़ाइन ही चेंज है एंड अपनी लूसी का भी डिज़ाइन चेंज है। बाकी मेरा सीन कहा जाए, मुझे भी कुछ लोग, बहुत लोग बोलते हैं कि भाई नई 390 आ रही है तो तुम पुरानी वाली बेच के नई वाली 390 ले लो। तो जी नो गाइस, मैं ऐसा नहीं करने वाला, क्योंकि ये गाड़ियाँ बहुत रेयर गाड़ी होने वाली है। जब वो नई गाड़ी लॉन्च होगी ना तो ये वाली गाड़ियाँ बहुत रेयर गाड़ियाँ होगी एंड बहुत क्यूट भी है यार ये गाड़ी। और दूसरा, मेरे को 390 से 390 में जाने का कोई सीन नहीं है, क्योंकि अगर मैंने ये वाली गाड़ी एकदम परफेक्टली चला रखी है तो मैं नई वाली 390 में शिफ्ट करूँगा तो पावर का अंतर है, बट इतना भी अंतर नहीं है कि जो एकदम ही जादू जैसा फील होगा कि मोस्ट गाड़ी में चलाई मैंने और फील हो रहा है, ऐसा नहीं होगा। अगर जब हम दोनों का ड्रैग रेस कंपेयर करेंगे ना तभी पता लगेगा। अगर साथ साथ में चलाएंगे, मतलब अलग अलग चलाएंगे तो ऐसा फील नहीं होगा, पावर में ज़्यादा अंतर फील नहीं होगा। मेरे को फील नहीं होगा, आप लोगों को तो पता नहीं, बट मेरे को फील नहीं होगा अगर मैं इस 390 से नई वाली 390 में जाता हूँ। इसीलिए मैं नई वाली 390 नहीं लेना चाह रहा। चाहने को तो चाहूँ तो ले सकता हूँ, बट नहीं लेना चाह रहा मैं वो। एंड uh, क्योंकि दूसरा सीन रीज़न तो ये भी है कि मैं सुपर बाइक भी जल्दी अपग्रेड करने वाला हूँ। देखते हैं गाइस कौन सी सुपर बाइक ली जाए। मेरे दिमाग में तो तीन तीन सुपर बाइक है, जी नौ सौ जेड एक्स टेन आर और B M W S one thousand double R standard model. बाकी देखते हैं क्या सीन होता है, उस टाइम का बजट बताएगा जब हम गाड़ी लेने जाएंगे सुपर बाइक। बट अभी के लिए तो हमारे पास अभी हमारी 390 है एंड 390 is always 390, lord 390 KTM Lucifer.
ठीक है ना। <laughs> बहुत सारे लोग मोहल्ले में मुझे मेरी 390 के नाम से जानते हैं। एंड क्या ही लगती है ना, क्योंकि मेरी गाड़ी अलग ही है, मतलब बहुत रियर गाड़ी है ऐसी जैसी मैंने मॉडिफाइड करेगी, वो भी नॉर्थ में तो है रियर ही है, साउथ में तो बहुत सारी देखने को मिल जाएगी आपको, बट नॉर्थ में तो बहुत रियर ही है रेड रंग की ऐसी वाली 390। एंड बस यही छोटे मोटे कंपैरिजन थे, तो मैं वो तो आप लोगों में डिसाइड करता है गाइस। मैं एक चीज़ और बता दूं, अगर आप लोगों को नई वाली लेनी है तो नई वाली भी ले सकते हो, पुरानी वाली लेनी है तो पुरानी वाली भी ले सकते हो, जो अभी भी मिल रही है बी एस सिक्स के रूप में। ये वाली गाड़ी ग्रे रंग की आती है जो जैसे अपने सौभाग्य भाई के पास है वैसी। तो मेरे हिसाब से तो दोनों गाड़ियाँ बेस्ट है। आप लोग, मैं होता तो मैं तो खुद कंफ्यूज हो जाता हूँ कि नई वाली लूँ या पुरानी वाली लूँ, बट फिर भी मैं पुरानी वाली लूँगा क्योंकि मैंने ऐसा स्टार्टिंग से देखा है इस बाइक को, जब से ये लॉन्च हुई थी ये वाली ऐसी वाली 390, तब से मुझे इसको प्यार हो गया था। एंड उस टाइम मेरे पास गाड़ी भी नहीं थी, तो जब ये लॉन्च हुई थी तो मुझे तो स्टार्टिंग से ही इसी में क्रश है। एंड uh, मेरे पास इससे पहले आर सी टू हंड्रेड भी थी। लोग मुझे पूछे कि भाई तुमने स्टार्टिंग में ही 390 क्यों नहीं ली, सीधा आर सी दो सौ क्यों ली? तो मैं आप लोगों को बता दूँ कुछ रीजंस थे उस टाइम, मतलब ऐसे रीजंस तो नहीं थे। मेरे पापा ने मेरे से पूछा था कि तेरे को कौन सी गाड़ी चाहिए, 390 ड्यूक या आर सी दो सौ। उस टाइम शोरूम में दो ही बाइक खड़ी थी, तो मेरा पता नहीं क्या मन में उस टाइम बिगड़ा कि मैंने आर सी दो सौ ले ली। बट उसके बाद फिर मैंने बोला कि मुझे पावर कम लग रही, तो फिर मैंने 390 ली ड्यूक। फिर उसके बाद अब नई ड्यूक 390 आ रही है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, सारी गाड़ियाँ सेम है। बट फिर भी यार ये गाड़ी ना क्या है यार, ये गाड़ी ना नेक्स्ट लेवल है यार। और इस गाड़ी को मैं कभी सेल नहीं करने वाला, मैं बाय द वे आप लोगों को बता दूं, चाहे मेरी सुपर बाइक भी आ जाए, मैं चाहे इसको चलाऊँ या ना चलाऊँ ना गाइस, ये ख़राब भी हो जाए कुछ भी हो जाए, मैं इसको फिर भी सेल नहीं करूँगा। अगर मेरी जब सुपर बाइक आ भी जाएगी मैं इसे चलाना छोड़ भी दूंगा जैसे जैसे ना, क्योंकि गाड़ी की भी एज होती है, धीरे धीरे करके गाड़ी भी बूढ़ी होती है। तो मेरा तो प्लान यही है कि मैं इस गाड़ी को अपने ड्राइंग रूम में इस जगह यहाँ पर ना, इस जगह खड़ा कर दूंगा और लड़ियों से लाइट लगा दूंगा और सुपर बाइक चलाऊंगा उस टाइम। बट थोड़ी गाड़ी की भी एज होती है ना। बाकी मतलब मेरा कहने का मतलब ये है कि मैं कभी सेल नहीं करूँगा, अपने पास रखूँगा, एंटीक पीस बना के भी रख दूँ, चाहे खुद चलाऊँ भी, कुछ भी करूँ, बट अपने पास रखूँगा। और थोड़ी गाड़ी की एज भी मैटर करती है कि गाड़ी चल कितना सकती क्या है। बट गाड़ी अभी तो लूसी की बहुत एज है यार, लूसी तो अभी जवान मर्द है जैसी हम है। <laughs> बाकी ऐसा कोई सीन नहीं है, Duke 390 is always Duke 390, चाहे नई वाली हो पुरानी वाली हो, ड्यूक तो ड्यूक है, चाहे कुछ भी हो। अब मैंने एक रील देखी थी, उसमें बता रहे थे कि <laughs> एक मैंने रील देखी थी, हाँ, उसमें ये वाली ड्यूक थी और नई वाली ड्यूक थी। पहले इस ड्यूक को दिखाया, अब तुझे ड्यूक ही हराएगी नई वाली। मैंने बोला भाई ये क्या है, ड्यूक तो ड्यूक है, चाहे नई वाली हो पुरानी वाली हो या बी एस, उससे भी, इससे भी पुरानी वाली बी एस थ्री हो, फर्स्ट जनरेशन सेकंड जनरेशन या थर्ड जनरेशन हो, मतलब है तो सारी ड्यूक ही ना, है तो के टी एम की गाड़ी। और के टी एम ऑलवेज बेस्ट काम करता है। जी हाँ गाइस, मेरे को तो के टी एम से अच्छा कोई ब्रांड लगता ही नहीं, सच बोलूँ तो यार के टी एम से अच्छा कोई ब्रांड है ही नहीं। और लिटरली बोलूँ अगर के टी एम की सुपर ड्यूक 1290 अगर इंडिया में आ रही होती ना, तो मैं कभी बी एम डब्ल्यू जी नौ सौ एक कावासाकी कभी इनमें जाता ही नहीं, सीधा 1290 ही खरीदता।
बाकी KTM तो मुझे स्टार्टिंग से ही पसंद है, सेवन्थ एट्थ क्लास से ही। बाकी क्या ही बोला जाए, ये गाड़ी मतलब अपने टाइम पे सबसे बेस्ट गाड़ी थी और अभी भी है, और लोगों का भी, बहुत लोगों का क्रश है। मुझे पता है कि जो लोग पुराने लोग हैं, मतलब मेरी एज के या फिर मेरी एज से थोड़े से कम, उनको यही वाली बाइक पसंद होगी। एंड मे बी शायद उन लोगों का रीज़न हो सकता है कि अभी वो ना ले पाए, लगभग 2026, 25, 27 तक ले ले, बट उनको उस टाइम ये वाली गाड़ी ना मिले, तो वो लोग इस चीज़ को मिस करेंगे। बाकी मैं तो अभी अपनी 390 को ना बेचूँ यार, because Lucifer is my love, है ना लूसी? एंड ये तो मेरा शेर है, मेरा जादू है, मेरा प्यार है। इस चीज़ गाड़ी ने ना कभी मुझे मतलब अकेला नहीं होने दिया, ये हमेशा मेरे साथ ही रही है और हमेशा साथ ही रहेगी, एक साथ जुड़े हुए हैं हम दोनों, पता है, कह सकते हो आप दोनों। मैं इस गाड़ी को जब चलाता हूँ ना गाइस, तो मेरे को ना इतना कॉन्फिडेंस आता है ना, पता है मेरे को गिरने से डर ही नहीं लगता जिस तरीके से मैं चलाता हूँ या भगाता हूँ। मेरी वीडियो देख लो आप लोग, मैं मुझे पता है मैं रफ ड्राइव करता हूँ, बट हाँ देख के करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं हमेशा ही भगाता हूँ, है ना। बट इस गाड़ी से जो कनेक्शन होता है ना, किन्हीं किन्हीं गाड़ियों में लोगों को क्या होता है ना, डर लगता है भगाने में, चलाने में, बट इस गाड़ी से मेरा कनेक्शन ऐसा हो चुका है ना, मतलब मुझे क्या ही पता नहीं, जैसी अगर आगे से मैं ठुकने भी वाला हूँ ना, मुझे पता है मेरी लूसी रुक जाएगी तो रुक जाएगी। और हमेशा बहुत बार ऐसा हुआ है, मतलब एंड में जाके मतलब रुकी जाती है। मुझे मुझे कभी धोखा नहीं दिया इस गाड़ी ने, एकदम खतरनाक वाला। वुड टच ऐसा हो भी ना। <laughs> वुड कहाँ है यार, यहाँ तो लकड़ी भी नहीं है, ये रही लकड़ी, इसी को छू लेते हैं, छोटा सा पेड़ है यहाँ, ठीक है। बाकी I love you Lucy forever. आज के लिए बस इतना ही, बस मैंने आपको लोग छोटा सा एक रिव्यू दिया था एंड छोटा सा कंपैरिजन दिया था कि नई नई गाड़ी में और इस पुरानी गाड़ी में क्या अंतर है। बाकी बस इतना सही था। होप सो आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगा होगा। Make sure you like subscribe my channel DNA Rider and thirty thousand subscribers करा दो यार, बहुत मेहनत लगती है। वैसे भी आजकल मैं व्लॉग नहीं डाल पा रहा हूँ कॉलेज के चक्कर में, एंड जल्दी मेरी ट्रेनिंग होने वाली है कॉलेज की, तब तो मैं बाहर ही चली जाऊँगा, तो पता नहीं कैसे व्लॉग आएंगे कैसे नहीं आएंगे। बाकी छः महीने की ट्रेनिंग है अपनी, तो बाहर तो जाना ही पड़ेगा दूसरे स्टेट में, दूसरे स्टेट में ये नहीं जा सकती क्योंकि मुझे तो पढ़ने जाना है वहाँ पर, बट फिर भी आई लव यू लूसी। चलो गाइस बाद में मिलते हैं, ठीक है।